So hello friends, welcome back again with a fresh new video. Height बढ़ाने के लिए आप लोग वर्कआउट करते हो, लेकिन अगर आप लोग खाली पेट वर्कआउट करेंगे या वर्कआउट के बाद अगर आप नहीं खाएंगे, आपको कभी भी अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। आपको वर्कआउट से पहले प्री वर्कआउट डाइट लेना चाहिए एंड पोस्ट वर्कआउट डाइट लेना चाहिए, जिसको भी हम लोग pre workout meal and post workout meal कहते हैं। लेकिन मैं ये नोटिस करता हूं, बहुत लोग वर्कआउट करते हैं, वर्कआउट करने से पहले खाना नहीं खाते हैं एंड वर्कआउट करने के जस्ट बाद खाना नहीं खाते हैं, जिससे क्या कर रहे हैं, आप अपना रिजल्ट्स को स्लो डाउन कर रहे हैं एंड आपको रिजल्ट्स देखने को ही नहीं मिलेगा अगर आप इस चीज़ को फॉलो नहीं करेंगे, because इससे आपका बॉडी में बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। आपको ब्रेकफास्ट करना है, लंच करना है, डिनर करना है, लेकिन उसके साथ साथ आपको बिफोर वर्कआउट एक मील लेना है, पोस्ट वर्कआउट आपको एक मील लेना है एंड डेली आपको फाइव टू सिक्स मील्स लेना है, जिससे आपको हाइट ग्रोथ देखने को मिलेगा। आप मील्स ले रहे हो, लेकिन मील्स के नाम पे आप कुछ भी खा रहे हैं, इससे आपको फायदा नहीं होगा। जैसे कि बहुत लोगों का मॉर्निंग डाइट रहता है, चाय रोटी, कुछ भी रूखा सूखा खा लिया, जैम ब्रेड हो गया, तो इससे आपको न्यूट्रिशन क्या मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। बॉडी को जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स चाहिए आपको बॉडी को नहीं मिल रहा है। दोपहर में पेट भरने के लिए कुछ भी खा लिया जिससे आपको न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है। शाम में कुछ भी खा लिया जैसे समोसा चाउमीन, फिर रात में आपको भूख मिट जाता है। तो इससे आपका बॉडी ऑर्गन्स, आपका मसल, आपका each and every body cells को क्या न्यूट्रिशन मिल रहा है, आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका बॉडी ग्रो करेगा? तो देखो, मैं आज आपको कुछ बेसिक चीज समझाऊंगा, साथ ही साथ आपको एग्जैक्ट वर्कआउट से पहले क्या खाना है, वर्कआउट के बाद क्या खाना है, because अगर आप इस चीज को फॉलो कर लेते हो आपका 60% काम आसान हो गया। अगर आप वर्कआउट से पहले एंड वर्कआउट के बाद अच्छा मील्स ले लेते हो, फिर आपका रिजल्ट्स पक्का है, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट्स मिलेगा एंड बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेगा। साथ में डिसिप्लिन ला लो, पेशेंस ला लो, देखो रिजल्ट्स बहुत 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 जबरदस्त रहेगा एंड आप बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे। एंड आज आपको क्या करना है, एक पेन लेना है और एक कॉपी लेना है। अगर पेन कॉपी नहीं है, वीडियो को पॉज करो, पेन और कॉपी लेके आओ, because इसका जरूरत पड़ेगा। Because मैं आपको आज ढेर सारा आइडियाज देने वाला हूं कि आप ये खा सकते हो, वो खा सकते हो। तो बहुत सारा प्लान्स मैं आपको दूंगा, तो वो आप कॉपी में लिख लो। आज आप ये खाओ, कल वो खाओ, जैसे आपको सही लगे, जो चीज आपके पास अवेलेबल है आप उस हिसाब से चलो। फिर रिजल्ट देखो आपको कितना जल्दी मिलता है एंड आपका मंजिल ज्यादा दूर नहीं रहेगा आपसे। एंड प्रोटीन का काम क्या होता है? प्रोटीन का काम होता है ग्रो करना, रिपेयर करना। Height growth, body growth, muscle growth and body cells repair करने के लिए आपको प्रोटीन का जरूरत होता है। एंड हार्मोन्स प्रोडक्शन में प्रोटीन का रिक्वायरमेंट होता है। तो सोच लो, अगर आपका डाइट में एनफ प्रोटीन नहीं है, आपको डेली जितना प्रोटीन चाहिए उतना प्रोटीन अगर आप खाएंगे नहीं, फिर ये सब प्रोसेस आपका बॉडी में होगा कैसे? हवा में तोड़ के नहीं होगा कि हवा से आपको प्रोटीन मिल जाएगा, नहीं, थ्रू एयर आपको ऑक्सीजन मिलता है। लेकिन आजकल का एयर इतना पॉल्यूटेड है यार, इससे हम लोगों को कार्बन मोनोऑक्साइड मिल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड मिल रहा है, जिससे क्या हो रहा है, हमें बहुत सारा हेल्थ प्रॉब्लम हो रहा है। तो आपको सही खाना खाना पड़ेगा जिससे आपका बॉडी रिपेयर हो सके, ग्रोथ कर सके, बट आपका डाइट में ना प्रोटीन नहीं रहता है। तो आपको डेली कितना ग्राम्स ऑफ प्रोटीन लेना है, आपका जितना बॉडी वेट है उसका डबल। अगर आपका वेट है 50 किलो तो आपको डेली 100 ग्राम प्रोटीन लेना है। अगर आप नहीं लेंगे तो आपका बॉडी उतना हार्मोन्स प्रोडक्शन नहीं करेगा, आपका बॉडी खुद को रिपेयर नहीं कर पाएगा, आपका मसल्स का ग्रोथ नहीं होगा, आपका बोन्स का ग्रोथ नहीं होगा, आपका हाइट का ग्रोथ नहीं होगा। तो सोचो आपका डाइट में कितना प्रोटीन रहता है, कितना नहीं रहता है, एंड आप डेली कितना ग्राम्स ऑफ प्रोटीन खाते हो। आप अंडा खा रहे हैं, चावल खा रहे हैं, अब आप चावल का प्रोटीन को कैलकुलेट करते हैं, या चावल में प्रोटीन ज़्यादा नहीं होता है, and rice is a incomplete source of protein, उसमें सारा अमाइनो एसिड प्रेजेंट नहीं रहता है। आपको लीन प्रोटीन सोर्स ऐड करना है अपना मील्स में, ठीक है, अपना मील में लीन प्रोटीन सोर्सेस ऐड करना है जिसमें सारा अमाइनो एसिड प्रेजेंट रहता है। फिर कार्बोहाइड्रेट का काम क्या रहता है? कार्बोहाइड्रेट का ये काम है कि आपको एनर्जी देता है। जैसे कि मैं ये वीडियो बना रहा हूं, मैं इतना बात कर रहा हूं, हाथ पर हिला रहा हूं, तो मुझे एनर्जी चाहिए। एनर्जी कहां से मिलेगा? Through carbohydrate. तो रोटी, चावल, आलू, केला, this all are a source of carbohydrate. And जितना भी प्लांट सोर्सेस रहता है उसमें कार्बोहाइड्रेट पाया ही जाता है। And animal sources are a very good source of lean protein. Animal source से आपको लीन प्रोटीन मिलता है एंड प्लांट सोर्सेस से आपको कार्बोहाइड्रेट मिलता है। साथ ही साथ बहुत सारा प्लांट सोर्सेस है जिससे आपको प्रोटीन भी मिलता है, जैसे कि सोया चंक्स, दाल, फिर nuts, seeds. And good fats का काम क्या होता है? जैसे कि peanut butter, almond, good fat से आपको प्रोटीन मिल जाता है। जैसे कि आपका पीनट, पीनट से आपको प्रोटीन भी मिल रहा है, गुड फैट भी मिल रहा है। अंडा का योक है, उससे आपको प्रोटीन मिल रहा है, गुड फैट मिल रहा है। गुड फैट का काम क्या है? ये आपको हार्मोन्स प्रोडक्शन में हेल्प करेगा एंड हार्मोनल बैलेंस में हेल्प करता है। तो आपका डाइट में मैक्रोन्यूट्रिएंट रहना चाहिए। मैक्रोन्यूट्रिएंट में आता है प्रोटीन, कार्ब्स एंड फैट। साथ ही साथ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जैसे कि different type of vitamins, minerals and antioxidant. Vitamins जैसे कि vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E. फिर इंपॉर्टेंट मिनरल्स जैसे कि iron, zinc, calcium, magnesium, sodium, potassium, selenium, ये सब का आपका बॉडी में एक इंपॉर्टेंट रोल है। अगर एक छोटा सा भी चीज आपका बॉडी से गायब रहता है तो पूरा बैलेंस बिगड़ जाएगा, पूरा बैलेंस।
मतलब कितना इंपॉर्टेंट है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, हर चीज का। एक चीज थोड़ा सा भी अगर कम हो तो पूरा बैलेंस बिगड़ जाता है, फिर आपको कमजोरी महसूस होगा, आप वर्कआउट कर रहे हैं आपको एनर्जी नहीं मिलेगा, आप प्रॉपर फोकस नहीं कर पाएंगे, आपका कंसंट्रेशन खराब होगा, आपका बॉडी का ग्रोथ अच्छा नहीं होगा, रेगुलर सर्दी जुकाम ये सब होते रहेगा, कोई बड़ा बीमारी आपके पास आ सकता है। तो इतना इंपॉर्टेंट होता है। एंड ये सब पूरा कैसे होता है? Through your foods, through your nutrition. तो आप कैसे एक्सपेक्ट करते हो कि आप ओनली वर्कआउट करके अपना हाइट बढ़ा लेंगे? एंड वर्कआउट भी जो आप करते हैं पूरा गलती करते हैं, आपका डाइट तो सही होता नहीं है, उससे आप प्रॉपर इंटेंस वर्कआउट कर नहीं पाते हैं, एनर्जी नहीं रहता है, आप गलत तरीके से वर्कआउट करते हैं तो फिर आपको रिजल्ट्स कहां से दिखेगा। एंड इसीलिए मैं प्रोवाइड करता हूं ऑनलाइन ट्रेनिंग हाइट बढ़ाने के लिए, जहां पे आपको स्पेसिफिक आपका बॉडी टाइप के हिसाब से, आपका बॉडी में क्या बीमारी है नहीं है, क्या हेल्थ इश्यूज है, उसके हिसाब से आपको डाइट प्लान दिया जाता है। आप मोटे हो पतले हो उसके हिसाब से आपका बॉडी फैट परसेंटेज क्या है, आपका बॉडी बीएमआई क्या है, तो ये सब सोचकर आपके लिए डाइट प्लान बनाया जाता है, आपको वर्कआउट प्लान दिया जाता है एंड ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है थ्रू व्हाट्सएप। उसके लिए आपको मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करना है। मेल आईडी में कांटेक्ट अगर नहीं करने आता है, यूट्यूब से सीख लो, यूट्यूब से सीखो कि मेल आईडी में कांटेक्ट कैसे किया जाता है। आप यूट्यूब में ये सर्च करो how to message on mail ID, आपको पता चल जाएगा। ट्रेनिंग आप अपने घर बैठे ले सकते हो एंड हम लोग कनेक्टेड रहेंगे थ्रू व्हाट्सएप। जब आप मेल आईडी में कांटेक्ट करेंगे उसके बाद मैं आपको रजिस्ट्रेशन करने बोलूंगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको मेरा नंबर मिलेगा, व्हाट्सएप नंबर, जिससे हम लोग व्हाट्सएप में कनेक्ट हो सकेंगे एंड थ्रू व्हाट्सएप आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। आपको और क्या चाहिए, आपको मेरा गाइडेंस मिलेगा जिससे आप अपना हाइट ग्रोथ कर सकते हो। आपका एज अगर 10 से 25 साल तक है, आप मेरा ट्रेनिंग में ज्वाइन कर सकते हो। एंड अगर आपकी उम्र उससे थोड़ा ज़्यादा है, उससे थोड़ा कम है, फिर भी आप मेरा ट्रेनिंग को ज्वाइन कर सकते हो एंड आप अपना हाइट को बढ़ा सकते हो। तो अभी मैं आपको प्री वर्कआउट मील्स बताऊंगा, जिसे आपको वर्कआउट से 1 से 2 घंटा पहले लेना है। एंड आपको ये चीज ध्यान रखना है कि आपको यहां तक नहीं खा लेना है बिफोर वर्कआउट। कभी भी आपको यहां तक नहीं खाना चाहिए, हमेशा थोड़ा भूख रख कर खाओ। अगर आपका भूख है 100% तो आप 60 टू 70% पेट को भरो, बाकी 30% भूख रख दो। इससे क्या होता है, आपका डाइजेशन बहुत फास्ट होता है एंड जो भी न्यूट्रिएंट्स आप अपना बॉडी को देंगे, आपका बॉडी इसको प्रॉपरली एब्जॉर्ब कर पाएगा। तो अभी मैं आपको प्री वर्कआउट मील बताऊंगा, बहुत सारा ऑप्शंस बताऊंगा, आप किसी भी एक को फॉलो कर सकते हैं एंड वर्कआउट करने से पहले इसे खा सकते हो। नंबर 1 ऑप्शन क्या है? White rice. राइस आपका घर में इजीली अवेलेबल है, अपने लिए थोड़ा राइस रख दो जैसे कि आप वर्कआउट से पहले खा सके, ठीक है, 1 से 2 घंटा पहले।
उसके साथ आप 30 ग्राम्स सोया चंक्स ले सकते हो। एंड अगर आपको सोया चंक्स पसंद नहीं है तो आप उसके साथ 2 अंडा ले सकते हो। व्हाइट राइस साथ में 2 अंडा या 30 ग्राम्स सोया चंक्स, एंड इसके साथ आपको 250 ग्राम्स दही लेना है, ठीक है। एंड अगर आपके घर में दाल है, सब्जी है, तो आप राइस के साथ ऐड कर सकते हो एंड बिंदास खा सकते हो, बिकॉज दाल से आपको प्रोटीन मिलेगा, सब्जी से आपको विटामिन्स, मिनरल्स, साथ में फाइबर मिलेगा जो आपका डाइजेशन को और इंप्रूव करेगा। अगर आप ये नहीं खाना चाहते हो वर्कआउट से पहले, फिर आप और क्या कर सकते हो, और भी मैं आपको बहुत सारा ऑप्शंस बता रहा हूं। आप 3 केला ले सकते हो, साथ में 300 एम एल मिल्क और 5 से 6 आलमंड। ये है आपका सेकंड ऑप्शन, 3 बनानाज साथ में 300 एम एल मिल्क एंड 5 से 6 आलमंड। उसके बाद नेक्स्ट प्री वर्कआउट ऑप्शन क्या है, बॉइल्ड आलू मतलब बॉइल्ड पोटैटो, फिर साथ में आपको 250 ग्राम दही लेना है, मतलब 250 ग्राम दही लेना है, साथ में एक होल एग खाना है। और ऑप्शन बता रहा हूं आपको, 1 फुल प्लेट मिक्स्ड फ्रूट, ठीक है। आपको डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रूट्स लेना है, जैसे कि आपका संतरा रहेगा, आपका केला रहेगा, आपका एप्पल रहेगा, आपका अनार रहेगा, सबको मिक्स करो, पपाया रहेगा, मिक्स करो एंड आपको एक फुल प्लेट खाना है। एंड इसके साथ आपको 70 से 80 ग्राम पनीर भी लेना है। पनीर को हम लोग छेना भी कहते हैं बंगाली में, तो दूध को फटा के जो छेना निकलता है आप उसको 70 से 80 ग्राम खा सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, एंड ये मेरे लिए फेवरेट है बिकॉज मैक्सिमम टाइम्स मैं इसे यूज करता हूं। व्हाइट राइस लेता हूं दाल के साथ, उसमें थोड़ा सलाद लेता हूं, बीट रहता है, गाजर रहता है, डिफरेंट टाइप ऑफ वेजिटेबल्स जो प्रेजेंट रहता है उसको मिला के एक सलाद बनाता हूं। उसके साथ साथ मैं 100 ग्राम्स चिकन और फिश ऐड करता हूं बिफोर वर्कआउट। इससे मुझे वर्कआउट करने में ज़बरदस्त एनर्जी मिलता है, मेरा स्ट्रेंथ बहुत इंप्रूव होता है, मैं ज़्यादा लिफ्ट कर पाता हूं, मेरा बॉडी रिकवरी अच्छा रहता है। तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगा इस मील से। जितना भी मील बता रहा हूँ सब ज़बरदस्त है। एंड अगर आपका पॉकेट में ज़्यादा बजट नहीं है, आप मील चूज करो कि आपके लिए कौन सा बेस्ट होगा। फिर नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, वे प्रोटीन ले सकते हो। अगर आपके पास वे प्रोटीन है, आपके पास पैसे की कमी नहीं है, आप एक स्कूप वे प्रोटीन ले लो, साथ में 4 केला खा लो एंड 1 चम्मच पीनट बटर ऐड कर लो इसके साथ। उसके बाद अगर आपके पास पैसा बिल्कुल भी नहीं है तो आप बिफोर वर्कआउट स्प्राउट्स सलाद खा सकते हो। तो इसमें आप मूंग डाल सकते हो, मूंगफली डाल सकते हो, आलमंड डाल सकते हो, फिर आप थोड़ा काजू किशमिश ये सब भी ऐड कर सकते हो, चना ऐड कर सकते हो, एंड इसमें आप थोड़ा वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हो, जैसे गाजर डाल सकते हो, बीट डाल सकते हो, तो आपका बहुत ज़बरदस्त स्प्राउट्स का सलाद बनेगा। इसको आप थोड़ा टेस्टी बनाओ एंड वर्कआउट से पहले आप खाओ, ठीक है। ये सस्ता है, जहाँ से आपको विटामिन्स मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा, कार्ब्स मिलेगा, हर चीज़ आपका बॉडी को मिलेगा एंड किसी चीज़ का बॉडी में कमी नहीं होगा। एंड ये उन लोगों के लिए है जिनके पास ज़्यादा बजट नहीं है, इजीली अफोर्ड इस चीज़ को कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है, आप ब्रेड ले सकते हो, ठीक है, 3 टू 4 स्लाइसेस ऑफ ब्रेड, उसमें थोड़ा पीनट बटर लगाओ एंड इसके साथ साथ आप 2 अंडा और वे प्रोटीन ले सकते हो, ठीक है। अंडा एंड वे प्रोटीन क्या है, आपका अच्छा सोर्स है प्रोटीन का। ब्रेड से क्या मिलेगा आपको, कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, पीनट बटर से आपको गुड फैट्स मिलेगा एंड अंडा से आपको विटामिन्स एंड मिनरल्स भी मिल जाता है, जो आपका बॉडी ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका हाइट भी बहुत ज़बरदस्त ग्रो करेगा। उसके बाद जो लास्ट मील ऑप्शन है, जो मुझे बहुत पसंद है, कभी कभार मैं इसको भी लेता हूँ, ओट मील रेसिपी। ओट्स लेता हूँ, उसमें दूध डालता हूँ एंड उसमें आप ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दो। अब मैं आपको नेक्स्ट फूड ऑप्शन बता रहा हूं, जिसे मैं वीक में 3 से 4 दिन फॉलो करने का ट्राई करता हूं। White rice plus salad plus दही 200 से 250 ग्राम एंड साथ में आपका चिकन बॉइल्ड और फिश बॉइल्ड, ओके। या आप थोड़ा चिकन फिश को बना सकते हो, लेकिन उसमें ज़्यादा तेल नहीं रहना चाहिए। उसके बाद जो नेक्स्ट फूड ऑप्शन है, ये बहुत ज़्यादा सस्ता है मेरे हिसाब से, वाइट ब्रेड एंड उसके साथ आपको जैम ऐड करना है, जिससे आपका ये टेस्टी बन जाएगा। साथ में आप पनीर लो, कितना लेना है, 70 टू 100 ग्राम्स। उसके बाद जो नेक्स्ट फूड ऑप्शन है, आप वाइट ब्रेड लो, जो पाव रोटी जिसको बोलते हैं, उसके साथ आप पीनट बटर ऐड करो एंड उसके साथ आप 400 हंड्रेड एम एल मिल्क ऐड करो। उसके बाद जो नेक्स्ट फूड ऑप्शन है, that is आपको 4 केला लेना है, फिर आप उसके साथ दही लो, दही आपको हमेशा 200 से 250 ग्राम लेना है, फिर आप उसमें मिल्क लो, मिल्क आपका 300 से 400 एम एल। उसके बाद नेक्स्ट फूड ऑप्शन क्या है, बॉयल्ड आलू। बॉयल्ड आलू के साथ आप सलाद ले सकते हो, साथ में आपको ऐड करना है 300 ग्राम दही, साथ में आप 30 ग्राम सोया चंक्स लो।